ओम शांति। आज के विशेष परमात्मा बाप के महावाक्य आज के वरदान हैं। आज के वरदानों से, आज के वरदान से हम स्वमान ले सकते हैं। मैं संपूर्ण पवित्र आत्मा हूँ। मैं संपूर्ण पवित्र आत्मा हूँ। बाबा से बताए हैं, संपूर्ण पवित्र आत्मा कौन हो सकते हैं? बाप समान बनने के लिए पवित्रता का फाउंडेशन पक्का करो। परमात्मा बाप समान बनने के लिए पवित्रता का फाउंडेशन पक्का करो। फाउंडेशन में ब्रह्मचर्य का व्रत धारण करना, यह तो कॉमन बात है, बाबा कह रहे हैं। दुनिया वाले मनुष्य भी ब्रह्मचर्य की शक्ति को पालन करते हैं। बाबा आज बता रहे हैं कि ये तो बिल्कुल कॉमन बात है, सिर्फ इसमें खुश नहीं हो जाओ। दृष्टि वृत्ति की पवित्रता को और भी अंडरलाइन करो। सबसे बड़ी पवित्रता है दृष्टि और वृत्ति की, और इस पवित्रता को बाबा कहते तुम अंडरलाइन करो। साथ साथ अपने संकल्पों को शुद्ध ज्ञान स्वरूप बनाना, शक्ति स्वरूप बनाओ, बाबा कह रहे हैं। अपने संकल्पों को भी ज्ञान स्वरूप बनाओ, शक्ति स्वरूप बनाओ। संकल्प में बहुत कमजोरी है, बाबा कह रहे हैं। अभी संकल्प हमारे जहाँ तहाँ फिसलते रहते हैं, संकल्प हमारा कमजोर होता रहता है, विभिन्न प्रकार के माया का वार होता है संकल्पों के ऊपर में। तो शिव बाबा का विशेष अटेंशन है कि संकल्पों को शक्तिशाली बनाओ, संकल्पों को दृढ़ बनाओ, संकल्पों को पवित्र बनाओ। संकल्प शक्ति ही संपूर्ण पवित्रता का आधार है, बाबा कह रहे हैं। इसलिए पवित्रता को अपनाने के लिए संकल्प शक्ति को बहुत बहुत शक्तिशाली, बहुत बहुत पवित्र बनाने की बाबा कहते आवश्यकता है। संकल्प में बहुत अभी कमजोरी है, इस कमजोरी को भी समाप्त करो, तब कहेंगे संपूर्ण पवित्र आत्मा, तब कहेंगे संपूर्ण पवित्र आत्मा। तो आज का स्वमान क्या रहेगा, सारा दिन क्या अभ्यास करेंगे? मैं ब्राह्मणात्मा संकल्प में भी वृत्ति में भी संपूर्ण पवित्रता को धारण करने वाली नंबर वन पवित्र आत्मा हूँ। ऐसा दृढ़ संकल्प करके हमें योगाभ्यास करना है और संपूर्ण पवित्रता को धारण करने का व्रत लेना है। ऐसा स्वमान में सारा दिन रहेंगे। अच्छा, ओम।